विशेष्टो आजे अधिक मासनी पुनम शर्दवान भक्तो माटे आजनो दिवस खुब पवित्र ने पुन्य वन्त आजना दिवसे भक्तीना मनो रथो, सेवाना मनो रथो, सव कोई भक्तो करे छे अने श्री ठाकोरजी ना चर्णो मा धरे पण छे आजे अपुनम नो चंद रहिया थी समन्वई मा थी बाहर निकडिये तो जमनी बाजू गुरुदे व्योगीजी माहराज नू प्रागिट्टि स्थान नू आवास्थान जने आपने श्री हरी अभिशेक मंडब कईये चे आवे अने डाबी बाजू श्री ठाकोरजी नू नूतन मंदीर आवे अने बेनी वच्चे बरोबर जोईये तो पूर्ण विशाल चंद्र जे शीतल श्वेत प्रकाश पाथरे चे एना रूडा दर्शन अनुभव जे कोई पण याथी निकड़े एने थाई चे आ श्वेत वस्त्र नी वाद पण निकड़ी श्वेत चंद्रमानी वाद पण थाई रही छे त्यारे आ किरतनमा आ श्वेत वागह जे आजे श्री ठाकोरजी धारन करया छे एना दर्शन पन आपने आ संतोय भक्तोय कराव्या एमनी भक्तिने पन आपने खुब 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 वंदन धरिये छे बिजु आजे पहली ओक्टोबर छे आपना अक्षर निवासी साधू पुझ्य प्रफूल दास जी पुझ्य प्रफूल भाई नो प्रागट्य दिन पन छे संबंध माँ पुझ्य पप्पा जी ना ते ओ दिकरा थाई परन्तु कोई राजानों दिकरो राजाज बने एव गुणातित साधूना वंच वेलामा आ हर हम्मे शक्य थतू न थी एनू सर्वोत्तम द्रष्टान एपुझ्य प्रफूल दास जी नू जीवन छे चाहत तो मान पान सन्मान बद्दूज मेडवी शक्या होथ चाहत तो गादी पन मेडवी शक्या होथ पन पपाजी नी आगन्या लेवा गया पपाजी नी अनूमती अने अनू वृत्ती समझवा गया तेरे पपपा जी एक कहुँ कि जो गुणाती भावनू सुख पाम्बू हुए जो साचा साधू थवु हुए तो जा साहेब पाशे अने साहेब नो गोलो थाइने रहे जे अकल्पनिय शब्दों छे जे ते दिवसे पपपा जी ना श्री मुखे वहा अने परंपू जे प्रफुल दास जी ना रदये एने गरहन करया आखु जीवन जीवन जीवया एनी छली पड सुधी एस आहेब दादाना खरा दास थाईने रहा अने एमने जे काई पन सेवाव कर जी ने माटे कदाच अत्यारे समय गणों अचो पड़े हम छे परंतु पुझे प्रफुल दास जी ने आपने खुब-खुब बंदन करिये छे कारण के तेवे आपेला सने प्रेम अने तेवे ना हूफ ने जतन ने परिणा में अजे केटला वधा परिवारो छे ने खास कर तो रसोडा वी भाग मा सेवा करता सेवको छे के जवो पोतानू जीवन उन्नत ने उत्तम बनाविशक का छे रिवा प्रफुल दास जी ने फरी खुब-खुब बंदन करिये छे ने समय आज नी पारायन नो आनन्द मानवानो तोयो छे कान के असंतो ये नंद पंक्तिना सं पंक्राव शे तो अवे वदिव समय नती लेता है ने सादू पुझ भिमल दास जी ने जोरदार तालियो थी आपड़े व्यास्पीट पर बिराजमान थावा माते नी प्रार्थना करिये छे पुझ भिमल दास जी आज आनंद रूडो अवसर आंगणिये आज आनंद रूडो अवसर आंगणिये हर के हिल्लोडे है या है या रे आज आनंद रूडो अवसर आंगणिये हर के हिल्लोडे है या है या या रे आज आनंद रूडो अवसर आंगणिये आंगणिये सादु पुझ भिमल दास जी ने प्रार्थना करिये के आज श्री हरी लिला मृत महाग्रंथना आजना पाराणिनी कथानू आपन रूडो लाभापे पुझ सादु भिमल दास जी जे उत्पति तथा स्थिति लयक करे वेदो स्थुति उचरे जे नारोम सुची द्रमानु सम ब्रह्मांड कोटी फरे माया काड रविशशी शुरगनों आज्ञान लो पेक्षणा एवा अक्षर धामना अधिपति स्री स्वामिना रायना सहजानन स्वामि महराज निये गुरुहरी साहेब जी महराज निये अही पार्मिता मंदिरमा बिराजमान सर्व उक्षर मुक्तो तथा यूट्यूब ना माध्यमति जोडायल सर्व उक्षर मुक्तो ना चरणो मां मारा भाव भर्या जै स्री स्वामिनारायन आजे जुओने केवो सुब संजोक छे कि गैकाले आपने पारायन मां स्वामिनारायन महाममंत्र न उदभवनो उदगोस करयो अने गुरु सभानायुवान आजे स्वामिनारे महमंत्र न महिमानु बजन गायुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ हवे आपने सद गुरुश्री ब्रह्मानन स्वामीनों आख्यान सरु करवाजे इर्या छे ब्रह्मानन स्वामी ए स्रीजी महराचा अथेक दम सखा पणू होई छे महराच ज्यारे वी उदास होई तेरे ब्रह्मानन स्वामी तेमने उदासी दूर करवानू कार्य करता होई छे पण आज ब्रह्मानन स्वामी आजे खुब बिमार पड़ी गया छे अने बदा भक्तो तेमनी खबर जोवावया होई छे ए आख्यान आपड़े सरु करिये छिए ब्रह्मानन्दने एवे प्रसंगे मंदवाड थयो काई अंगे थोड़े थोड़े करजवदे जेमा मंदवाड थयो गणो तेमा सुने संत के हरिजन जेह आवे दर्सन करवाने एह बहु मादा देखी मूनी राय दिल मासा हु दिल गीर थाय मूनी सत संग ना थंब जेवा कवी तो कोय न दिसे एवा कोई दिवस जो स्रीजी रिशाय पासे कोई थकी न जवाय कवी ता मूनी ब्रह्म सुनावे उदासी होय तोय हसावे रिस तो जट उतरी जाय वादला जेम पवने विखाय कहे सव मूनी ब्रह्म जो जासे सत संग निसी गत थासे एवु धारीने सर्वे समाज कहे स्रीजी ने माहराज ब्रह्मानन स्वामीने सरिदे खुब मंदवाड थयो हय छे अने जेम थोड़ा-थोड़ा पैसाकरीने व्याज वदे करज चर्तु जाय एम थोड़े-थोड़े करीने त्यवन मंदवाड खुब वदी गयो छे अने सव सत्संग्यों तेमनी खबर जुवा आवे छे अने जोई इने बहु दुखी थाई छे अने विचारे छे के भ्रम्मानन स्वामी तो आ सत्संग्ना स्थम्ब समान छे ज्यारे ज्यारे पन स्री जी उदास होई छे त्यारे त्यमनी नजिक कोई जई सकतू न थी, कोई नी हिम्मत न थी के महराजनी नजिक जई सके पड़ मात्रा एक भ्रह्मानन स्वामी एवा छे के पोताना काविय रस्थी स्री जी नी उदासी दूर करी ने त्योंने राजी करी सके जो भ्रम्मानन स्वामी देह मुकी देशे, तो आ सत्संग नी सूवले थसे, एवा विचारती बदा भक्तो गबराई जाये छे, अने स्रीजी महराज ने प्राथना करे छे. मुनिनो मंदवाड मताडो, एने आवखते तो उठाडो, सुनी स्रीहरी ये वात कही, एनी आवर दा आविरही, करिये कदी कोटी उपाय, तो ये जीवता तो नरखाय, आचे प्रारब्धने वास देह, रहे आवर दासुदि एह, संत हरीजन बोलिया त्यारे, काड कर्म तो वस्चे तमारे, तमे जेम करो तेम थाय, अन्य थी फेर विनाश काय, माटे भ्रह्म मूनी ने उगारो, अमे मान सुपाड तमारो, एवी बोलता गद गद वानी, सवनी आखमा आविया पानी, सव भक्तो स्रीजी महराज ने कैशे, कि तमे गमेते करो, पणा भ्रह्मान स्वामी नो जीव बचाओ, त्यारे महराज कैशे, आ देह तो प्रारब्ध ने आधिन छे, अने जेने देह दर्यो छे, तेने आ देह छोड़ी ने जव पड़े छे, त्यारे भक्तो कैशे, प्रभु आ काड कर्मने मायातो तमने आधिन छे, तेनु आ भ्रह्मानन मुनी पर कई ने चाले, जो आप कुरुपा करो, तो भ्रह्मानन स्वामी नो देह टकी जाए, त्यारे महराज कैशे, बीजो तो कोई उपाई न थी, पण एक मात्र उपाई छ जो तमे वदा सत्संग्यों भेगा थेईने, तमारी आवर्दानू एक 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 अठवाडियों आ भ्रह्मानन स्वामी ने आपो, तो अमे आ भ्रह्मानन स्वामी नी आवर्दा वधारिये, बदा सत्संग्यों राजी थाईशे ने क्याचे महराज, एक एक अठवाडियों मुनितने तामें जीवालो, औने महराज कृपा करेचे, औने भ्रम्मानन स्वामी ने मंदवार दूर थई जाएचे, औने भ्रम्मानन स्वामी ने आवश्य लंबावईचे, हवे आ stupiddhah स्वामी ने एक माया ये अमनावा प्रविस्कर्यों होई छे त्यारे सू थाई छे तमने जणावू ब्रह्मानंद तनो एक चेलो उपदेश थी साधू थैलो रहे तेतो ब्रह्मानंद पास सजे सेवाकरी खरो दास पन तेनो विचित्र स्वभाव बिजा साधू थी नरयो बनाव तेती मुक्तानंद मुनीना मनड़ माजे तै रहयो मुक्तानंदे तो जानियो एम राखवो तेहने जेम तेम नहीं राखिये तो अलकलाशे सत संग माथी पड़ी जासे एम जानिने राखियो एने आपी धीरज तेसमे तेने ब्रह्मानंदे साधूने बोलावयो पासे राखवा बौसम जावयो पाण तेतो थाईने उदास रहयो जय मुनी मुक्तनी पास ब्रह्मानंदने संका आवी मुक्तनंद ये राख्यो फोसलावी मुक्तनंदना दर्सन काज साथ दिन गाया मुनी राज स्री जी आगड जै ये ते वात सर्वे रतन जी ये करी वात ब्रह्मानं स्वामी तो बव मोटा परमहौंस होई छे छेता पन एक वार एवु चरित्र थाई छे के ब्रह्मानं स्वामी नो एक मानी तो चेलो होई छे स्वामी नी बव सेवा करतो होई छे पण एनो जे स्वभाव थोड़ो वीर्चित्र होई छे तेथी मंदर ना बिजा साधू जर एने फावतू नथी तेथी एक दिवस ब्रह्मानन स्वामीनू मंदर त्याजीने मुक्तानन स्वामी पासे जाई छे अने केछे स्वामी मने तमारा मंदर मा राखीलो ने तों सत्सं ना मा होय छे ए वीचारे छे के जो एने नही राखू आसमे तो आ जीव वीचारो सत्संग छोडीने जतो रहते तो यहानू भूडू थसे मात्र आ विचारती ब्रह्मानना चेला ने मुक्तानन स्वामी पोताना मंदर मा राखे छे आ बाजू ब्रह्मानन स्वामीनों केलो म पने चेलाने मनावा जाई छे कि तु पाछो मंदडमा आवी जा आपड़ा मंदडमा तारी सोभा छे पन चेरोतो स्पस्ट पने ब्रह्मानन स्वामी ने कैँ छे जो मने सत्संग मा राखवो होई तो मुक्तानन स्वामी पासरेश मन तमारी जोडेत नहीं आवू जारे आवू थाई छे तारे भ्रह्मानन स्वामी विचारे छे कि जरूरा मुक्तानन स्वामी ये महाराज येलाने भर्मावी ने फोसली येनना मंडडमा राखी मुक्यो छे एवा विचारे भ्रह्मानन स्वामी अक्राई जाई छे अने मुक्तानन स्वामी जोडे अबोला ल श्री जी महराज ब्रह्मानन स्वामी ने मिठो ठपको आपको आरूं विचारे छे पन स्री जी महराज नो स्वभाव के ओ छे मारों ने तह्तमारों स्वभाव केओ क्या आपनों अंडर कोई चेलो होए औन एने कोई भूल करी होए तो सुके दफोर खबर नथी पड़ती सत्संग माँ छू आविरिते वरताई पन स्रीजी महाराट नुस्वभाव एवो नथी एतो पोताना चेला ने पहला एना गून दर्शावे के तु केवो छू तु केवो कारण थी आ सस्संग मा आवयो तो आ सस्संग मा आवा नो तारो धेशु हतो पेला एने वी मिठी मिठी वातो करे पोताना गून नू दर्शन करावे पछी पोतानी वात एनी आगर मुके तो आ वात एना समझन मा आवे आउज वीचारी ने स्रीजी महराज ब्रह्मान प्रह्मान स्वामी मारवाड मा संभूदान ने लाडू वाना पुत्र होई छे अने त्यों नू नाम लाडू दान होई छे नान पन्थीच बनवामा खुब होस्यार अने अनंत विद्याव ना पारंगत होई छे सिग्र कविश्वर महोपाध्याय सताव धानी पिंगला चारिय अनेक अनेक पदवियो पोते ग्रहन करे छे अने हवे मोटा कवी बनीने राजा रजवाडाओने रिजावे छे मोटा मोटा नवावोबने रिजवे छे अने पोते अखुट संपती भेगी करी होई छे पोते जया जयाए त्या जर्यानी सोनाना तार्थी बनेला वस्त्रो पेरे नक सिक सुधी मोटा मोटा सोनाना घरेना पेरे मोटा गोडा हाथी अने दास दास यन्नों तो पार नहीं आवु वैभवी जीवन लाडु दान जीवता होई छे अने तियो पोताना रसालो लेन एक वकत भाव नगर नरेश ना दरबार मा पधारे छे भाव नगर नरेश ने पोताना चंद दुहा अने कविताओ थी भाव नगर नरेश ना एवा एवा वखान करे छे कि भाव नगर नरेश तो राजी, राजी ठाई जायजे न क्या छे लाड़ु दान, आजे तो तमने हमारे सोने थी मड़ी देवा छे, नकसीक तमारा माते सोना ना गरेणा करावे छे, अने भाव नगर नरेश वकत सी, पोताना जे मुख्य सोनी होई छे, तेने बोलावे छे आ लाडू दान ना अंगे अंगनु माप लेलो तैमने आज आपड़े सोने मडवा छे। सोनी तो लाडू दान ना हाथ पग गड़ू बदा माप लेतो हुई छे। पण जे सोनी होई छे ए स्रीजी महराज नो सत्तंगी होई छे। तेना भाल मा सरस मजानो तिलक चानलो होई छे जैरे सोनी माप लेतो होई छे तेरे भ्रम्मानन स्वामी नजर अचानक ज ए सोनी ना कपाड पर पड़े छे अने भ्रम्मानन स्वामी पुछे छे आ तिलक चानलो सेनो तानियो छे सोनी जवाब आपे ए पहला भाव नगर नरस क्या छे आतो हमारा जे राज छे एमा एक घडडू करीने सेर छे एक घडडा मा एक स्वामी नारण उत्तर प्रदेस्ती आव्या छे अने पोहताने भगवान क्या छे बधाने परलोक बतावे छे पन साची वाद सूचे इतो तमारा जेवा कोई कविश्वर कोई बुद्धिवान जाए तो खबर पड़े अमने तो कई खबर परती न थी आवी वाद साबरे छे तरे लाडू दान गर्व थी क्या छे अरे महराज आतो मारा डाबा हातनो खेल छे हमना घटडा जाओ छू ए स्वामी नाराननो भगवान पणू उतारू छू अने तेनो खुल्लो करदव छू पन आवी वाद साबरी पिलो सत्तंगी सोनी होई छे ते क्या छे लाडू दान जरा साचाव जो जम मिठानी पुतडी होई ए सागर नी उंडाई तमारू पन कई अव नथाई अने श्वामी नारानन तमई चेला ना थाई जाओ तरे लाडू दान अटखास्य करेशे अरे सुनी जा तारा सी कई ने थाई एम विचार करने पोदे घोडे चडीने घडडा आवा निकरेशे गोडो तबड़क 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 जाई शे अने झेम घडड़ू नजीकावे शे लाडू दानना अंतर माँ स्तान्ती नोन भगधवा माड़े शे अने विचारे शे कि कदा जी हा स्वामी नारेन भगवान होई तो पसी विचारे छे के उन परीक्सा लव जो मारा चार संकल्प ए पूरा करे तो उन एमने भगवान मानू एम विचारी ने चार संकल्प करे छे के जो उन तिया जव अने कारा कामड़ा उपर भागवत पड़ी होए भागवत नी कथा कारा कामड़ा उपर थती होए महराज मने गुलाब नो हार पहरावे उँ जव अने मारू रुतांत मारा नाम साथे के अने पोता ना पगमा मने सोल चीन हो बतावे तो यमने भगवान मानू बाकी ये भगवान खोटा आवो विचारीने लाडुदान घजरा जया सभा चालती होई छे ते सभा मा पहुँचे छे जेवा लाडुदान घोडा पती उत्रीने सभा मा पहुँचे छे माराज सभा स्तांत करे छे ने बोले छे ओहो ओहो लाडुदान आओ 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 पधारो तमें तो मोटी मोटी पद्वियो लिधी मोटा मोटा राजाओने राजी करिया अने भाव नगर नरिस ने त्या थी अहीं आओ छो वात साबरता लाडु दानने तो परसेव वरी गयो आतो खरां तरी आमी छे पछी आगर जे ने जोयू तो एक भरवार कारो कामडो आपी गयो होई छे एक कामडा ओपर प्रभुये भागवत मुकी होई छे ने कथा थती होई छे पछी लाडु दानने बोलावे छे एक भक्त गुजरात थी आयो होई छे सरसमजानों गुलाब नो हार माहराज ने पहरावे छे माहराज पोथे हार काडी ने लाडु दानने पहरावे पोताना चरणों लाबा करे छे अने क्या छे लाडुदान आमार पक चरणमा सोल चिन हो जोईलो जेवा सोल चिन हो प्रभूना पगमा जुए छे लाडुदान विचारे छे हवे पाचु भाव नगर जओ न थी अई श्रीजी महराजनी सेवामा रहे जओ पड़ से अने श्री कवी ता सरी पड़े छे कवी कवी ता आ भजन आझनी घडीरे धन्य आझनी घडी ह आझनी घडी mean मैं निर्क्या सहजानंद धन्य आज नी घड़ी हवे लाडु दान तो महराज नी सेवा मा अखंड हाजर थाई छे जया महराज सभाकरिने बैठा होई लाडु दान पन महराज नी सामे पोताना सोनाना जर्यानी वस्त्रो अने नकसिक अलंकार पेरिने बैसे जाने कोई देवता खता सांबरवा बैठो होई एम लाडु दान पन महराज नी सामे बैसी ने रोज कता सांबरता होई छे पची महराज लाडु दान ने क्या छे लाडु दान तमारे अमारी एक सेवा करवानी छे तमें बहु बुद्धी मान छो, कुसड छो, तो अमारा जया दरबार छे, तेनी बे दिकरियो छे लाडू वान जिवुबा, तियो नो विवात हयो छे, तो अपन सांखे योगी बनीने अमारे यह रह छे, तो तमें एमने सुंगा रसना पाट बनावो, तो पाचा सासरे जाए आ सांबरी लाडू दान क्या छे, रहे महराज आतो साव सामान या काम छे, जो अब कड़ी करी नावू, लाडू दान तो बेनो ना दरबार मा जाए छे, आडो परदो न खावे छे, औने लाडू दान बनने ने सुंगा रसनी सरस्मजानी वातों करवा माड़े छे, वातों बाने जिवुबा क्या छे, आ तमें सरस्मजाना जर्यानी वस्त्रों पहर्या छे, पान चावो छो, आखमा काजर कर्यो छे, आवो तमें लटक मटक नो देखाव करो छो, औने कोईनी द्रस्ती भगडे तो कौने पाप लागे, तो के पाप तो मने लागे, औने पची क्या आजे मनुष्य देव छे वारम वार न थी मरतो और आजे प्रगट भगवान मढ़या छे तो तेमनों संग छोड़ी ने अमें बीजान संगे शुकाम जहिए अमें तो एकज निश्चे करियो छे का प्रगट भगवान मढ़या छे तेमने अमारे राजी करी लेवा छे अने तमे पन बुद्धी मान केहवाओ छो तो तमारी बुद्धी तमारा मोक्ष माटे वापरो अने सहजानन स्वामी नो तमे आश्रो करिलो जया वात सांबरे छे लाड़ू दान अंतर चक्षु खुली जाई छे अने आवी ने सीजा सिधा सहजानन स्वामी ना पगमा पड़े छे पोताना जर्यानी वस्त्रो आभू शनो बधू उतारी ने स्रीजी महराज ना पगमा मुकी दे छे ने क्या छे प्रभू तमे मने ग्ण्यान ले आपवा नहीं ए बेहनो पासे ती ग्ण्यान लेवा मुक्लियो तो मारा अंतर नो जे अंधकार नो पड़दो हत्तो ते खुली ग्यो छे हवे मने आपनो स्थाधू बनाओ महराज लाडू दानी ममुक्सता जानता होई छे तेने साधू बनाईने स्री रंग दास नाम आपे छे बेहनो द्वारा तेने रंग लागयो होई छे वैराज्यनो तेथी स्री रंग दास नाम पड़े छे पन लाडूदान तो मोटा कवी होई छे अने ज़ारे कवीता बनावता होई छने तेरा श्रीरंगदास्वयमा सेट थतु नथी तिती महराज ने भ्रह्मा अनंदश्वामी नाम आपय छे अने भ्रह्मा अनंदो महराज ना अनेक अनेक काव्य बनावीने संप्रदाई ने खूब मोटी सेवा करता थाई जाई छे हवे महराज तो अनेक लीलाओ करता होई छे आ लाडू दान साधू तो थाई गया पन जारे अमना घरवाराने खबर पड़ी कि आपना लाडू दान तो साधू थाई गया छे तो तेमनों विवाह थेयो होई छे ते विवाह वारी जिमनी पत्नी ए सर्व अंडरे ने बदा कुट्टूम बीजोनों महराज ने मलवा गटड़ा आवे छे अनन क्या छे के लाडू दान ने बोलाओ तो लाडू दान तो मलता न थी के तेमनों मौडू पण जोता न थी पण एक चिठ्थी मा बजन लखी ने मोकले छे ए बजन कयू रे सगपन हरी वर नूसाचू बीजू बदुक्षन बंगुर काचू रे सगपन हरी वर नूसाचू आ किर्तन जारे तेवना कुटुम्बी जनों साबडे छे तेवने लाडू दान ने लेके ब्रह्मानन स्वामी ने हवे वैराज्यनों पाको रंग लाग्यों छे ते संसार मा पाछा नहीं आवे तेवने ब्रह्मानन स्वामी ना माताजी स्रीजी महरार ने क्या छे के लाडू दानने महारा माटे बव प्रेम छे, ते महारा वगण रही नहीं सके तेरे महराज क्या छे, हवे थी अमे तेव ना माता बनीशू रमे जेव प्रेम आपो छो, येव प्रेमा भ्रम्मानन स्वामी ने अमे आपीशू अने कुटुम भी जोनने विदाय करे छे, महराज ने तो अनेक गतक्ना करवानी टेव एक वार महराज आख्यान नव चलावे छे, कि सभा भरेने बैठी होई, अने सभा मा जो कोई जोका खाए तो महराज पोताना हातमा बेर्खो लेने बैस्ता होई छे, जेवो जोको खाए, छुट तो बेर्खो मारी ने जगाडे, अने आवी रिते बधाने जागरत करे एक वार थाई छे हो, क्या भ्रह्मान स्वामी ने उजागरो थयो होई छे, अने मोटा स्वामी एतले आगली लाइन मा बेसे, पन महराज नी सभा चालती होई छे, अने भ्रह्मान स्वामी पोते जोके चड़ी जाई छे आजी बाजी वारा जूए छे के ब्रह्मान स्वामी तो जोके चड़ी गया होई छे, सूरा खाचर महरार ने इसारो करे छे क्या ब्रह्मान स्वामी जोरके चड़िया छे, एने बेर्खो मारो अने महराज तो बेर्खो लेई ने छुट ब्रह्म मुनी उपर फ्याके चे, अने अचनक ब्रह्म मुनी सफाड़ा करे जागी जाई छे अने कैचे महराज अब इर्खो मने क्या मारो, तो के ब्रह्म मुनी आपणों नियम सूछे, चबा मा कोई जोका खावा नहीं आ तमें जोका खाता ता एटले बेर्खो मारेो छे पण ब्रह्म मुनी तो बहु अस्यार के महराज हुँ काई जोका न तो खातो हुँ तो तमारी मुर्ती मा डूबी ने तमारी मुर्ती नू किर्तन बनाऊ तो तो સ્ણ સંરે હ્તૹરોંઔ ર્તદં તે સામએ થ૦૦ંodzi લેસંં લટકણ la tour ખ્઴૓રોં ,તે સામએ ઘલોં વેસલે તેસે त्यारे ब्रह्मो मुने गाई छे तारो चतक रंगी लो छेडलो अलबेलारे काई नवलक सुमी फाग रंगनारे लारे तारो चतक रंगी लो छेडलो अलबेलारे महराज जानता होचे के ब्रह्मानन स्वामी खर खर जोका खाता होचे पन त्योंनिया सिग्र कविता रचवानी सकती जोई महराज त्यमना पर खूब खूब राजी थाई जाई छे त्योंने भेटी ने खूब खूब धब्बा मारे छे आरी ते महराज त्यमना पर राजी पोदर सावे छे महराज छे महाराणे त्यातो अनेक प्रक्रन बदलाए, अनेक लिलावो थाए हवे महाराज एक प्रक्रन रेवुन सरू करिऊ के दरेक जे साधुओ छे, एने एक हाथ जेतलू टाट अपनू अने टाट विटीने फरवानू बदा साधुओ सम्मत थया, दरेक मने महाराज पोता ना हाथ एक मापी ने एक एक टाट आपे हवे ब्रह्म मुनी ने वारो आयो छे, ब्रह्म मुनी जरा तंदू रस्त होई छे इतले ब्रह्म मुनी जारे पासे जाए छे महराज तो बधानी जेम एक हाथ ताट मापी नापे छे अने ब्रह्म मुनी वीटे आगर वीटे तो पाचर खुल्डू रे पाचर वीटे तो आगर खुल्डू रे ब्रह्म मुने क्या करवूशु महराज अमा तो तमारू भुडू देखा से उन्तो तमारो सादू छू, माटे थुरू टाट वधारे आपो तरे महराज के जे नियम बधा माटे छे, ए नियम तमारे माटे छे, सत्संग मा रेव होई तो आ टाट पेरी ने रेव पर से जिवो, जे मोटा मोटा जर्यानी वस्त्रो पेरता था, नक सीख, सोना ना घर ना थी मढायला हता, ए आज एक मात मात्र टाट ना टुकडा माटे महराज ने प्राथना करे छे, पन महराज तो कैसे टाट नहीं मडे, तरे भ्रह्मानन स्वामी, आजु बाजु उपर नीचे आ दाफोरिया मारे छे, तरे महराज कैसे, अरे भम मुई, सुडाफोरिया मानोशो, तरे भ्रह्मानन स्वामी कैसे, जोवचु प्रभु, क्या आखा भ्रह्मान मां एक नख जेतली जगिया मां पन, जो तमारा सिवाई बिजो कोई भगवान होई, तो तेने आसरे जतो रओ, तमने छोडी दाओ, पनु जोव छुक्या आखा भ्रह्मान मां तमारे सिवाई, कोई भगवान नथी, माटे तमे ताट पेराओ, के जर्यानी पेराओ, तमारे आसरा सिवाई, कोई आसरो नथी, तमारे आसरे जहुरे आवानोशो, ब्रह्मानन स्वामी ने आवी निष्ठा होई छे भांदे नी जोडी फ्रती फरती एक वारे गाम मती पसार ठती होई छे अने ए समय क्यों होई े कर नि भगवान भजवाँ एवो समय होई वयराग्यों न वह उत्राश स्वामी नारान साधू जुए तो न थे कि म Muk dashboard मुके न यह उत्राश अने जारे मुक्तानन स्वामी ने भ्रह्मानन स्वामी पसार थता होई छे त्यार एक वैरागी बावानी नजर्मा अबे गाई जेवा संतो आवी जाई छे अने बन्ने ने बोलावे छे प्रेम दर्साव शेक आओ आओ मारा गेर पदरामनी करो अने जेवा घरे पदरामनी जाई छे बार्थी लोक मारी ने बन्ने न अंदर पूरी दे छे अने मोट्टो छरो लईन घस्वा बेसे छे आ वैरागी अने बोलतो जाई आजे तो स्वामी नारेन मुडिया हाथ मा आया छे येना नाक ने कान कापी ने फजेत करवा छे मारे आजे येमने छोडवा न थी ब्रह्मानन स्वामी ने मुक्तानन स्वामी अंदर पूरे ना सांबरता होई छे ब्रह्मानन स्वामी क्या छे सालू मारी नाखे तो सालू पड़ा नाक कान कापी न जीवता राखे तो बहु खराब थाई कोने मोडू पण बतावा ना थाई आत बहु भुनु थाशे त्यारे मुक्तानन स्वामी क्या छे हवे आपनों भी जो कोई आधार न थी महरार ने संभारो तो महराज रक्षा करशे बाकी आपन या आखला जेवा साधूना हाथ मती या गाई जेवा साधूने कोई छोड़ाई सकेम लाकतू न थी अने भ्रह्मानन स्वामी ने मुक्तानन स्वामी प्राथना करे छे बजन गाई छे कयू बजन गाई छे हमरे तुम प्रभू एक आधारा नाव के काग की गतिभया मेरी जहां देखू वहा जलनी दिखारा हमरे तुम प्रभू एक आधारा जेम कोई कागडो होई एक खावानी लालाचे कोई वहानना सड पर जाई छे अने भर पोट भोजन करे छे पन वहान तो पाणी मा जता जता मत दरिया आवी जाई छे त्यारे आ कागडाने भान थाई छे के उन खावानी लालच मा दरिया वच्चे फसाई गयो छू अने कागडो उडी ने थोडो उडे पन दरियो कागडो थोडो पार करी सके पोतानी पांख मा ताकात होए तेतलो उडे अने फरी पाचो सड पर आवी ने बैसी जाई दस पंदर वार उडे छे पन पछी एने लागे छे क्या सड सिवाए मारो कोई आधार न थी आँ सड पर वैसी रहिज त्या सुधिजू सुरक्षित छू एम आवी चारे प्रभूने जारे भ्रम्मा नन स्वामी नन मुक्ता नन स्वामी प्रातना करेशे तरहे श्री जी महराज ये गामना एक मोटा बाहु बली ने प्रेरे छे कि तु जान ये अशंतों ने रक्षा कर ये रस्ते थी पसार थाई छे अन्या बावा ने जुवे छे कि बाव मोटो छरो गस्तो होई छे तरही पुझे छे कि छरो शुकम गसे छे तो केशे आजे तो स्वामी नारन मुणीया मारा हात मा आया चे येना नाख कान कापी ने फजत करवा चे आबाजु आ गक्ति मां स्रिषी महराज नी शक्तिनो प्रवेस्थाई चेने पिला बावा ने गरती जाली ने पकडेंचे केशे जो आ स्वामी नारणना संतो ने ते सेज पन हाथ लगालो छे तो आ तारा छराची तारू मृत्यु थसे माटे अत्यार नत्यारे संतो ने छोड़ी दे आ महराज एक व्यक्तिमा प्रवेश करी ने बन्ने संतो नी रक्षा करे छे आवुँ छे महराज नू कारिय हवे आख्यान आगर चाले छे स्रीजी महराज आरिते रम्मानन स्वामी ने तियो नू पोतानू आख्यान समड़ायू के तमे कौन छो सुत्याग करीने तमे सत्संग मा आव्या छो आवी वाद करीने महराज तेमने क्या छे दिठु अच्रज आज विसेश करियो माया ये तममा प्रवेश मुक्तानन्द साथे मूनी राय एक चेलाने माटे रिशाया मुक्तानन्द छे गुरू आमारा गुरू जानवा तेतो तमारा आज साथ दिवस गया वही तमे दर्सने पण गया नही आवी वात करिने क्या छे तमे आठलो बदो त्याग करियो और एक चेलाना मोह मा तमे मुहाया एक चेलाने लिदे माया ये तमारामा प्रवेश करियो आने मुक्तानन स्वामी जेने अमे पण अमारा गुरू मानिय छिये तेवन तमे त्याग करियो तेवना दर्सने ना गया आवात बव खोटी क्यावाय अमे तमारा पार आवात थी राजी नथी आवू साबड़े शे तरे भ्रह्मानन स्वामी सुझावाबापे शे ते साबड़िये पच्छी भ्रह्म मुनी बोल्यावानी कहु साबडो सारंग पानी नथी मारो एमा काई वाक हुँचो सूसत संग माराक पान मादो थयो हतो ज्यारे सवे आवर दा आपी त्यारे कोई बाय हसे वड कारी खरी होय जेवी बला खारी एना आयुष नादिन सात आमे भोगविया नर भ्रात थयो बुद्धी माते थी बगाड उपजु इर्षा तनु आज्जाड एम उच्चारी उबा थये मुक्त मूनी नी आगल जये कर्यो प्रेमति दंड प्राणाम वली विनति करी एह ठाम महराज नो ठपको सांबरी ने मुक्त मूनी कहे छे भ्रह्मानन स्वामी बोले छे कि प्रभू आ तेज कई थयो एमा मारो काई वाक न थी हूँ तो तमारों ने आ सत्संग नोने संतों नो दास छू पन तमें याद करो कि जारे हूँ विमार थयो तो तमें आ बदा भक्तों ने कयो तो कि तमारी सांथ सांथ दिवस नी आवरदा ब्रह्म मुनी ने आपो तो तेमनी आउश्य वधारू और प्रभू मने एउँ लागे छे कि आ कोई वढकनी बायनी सांथ दिवस मारामा आविग्या तेथी आ सांथ दिवस हूँ विमुक थयो और मुक्तानन स्वामी नो में अभाव लिदो बाकी मुक्तानन स्वामी माटे मने कोई खराब भाव न यहाम बोलीने मुक्तानन स्वामी पासे जाई छे दन्वत प्रणाम करीने मुक्तानन स्वामी नी माफी मागे छे त्यारे मुक्तानन स्वामी पासे जेने सूथ हाई छे कि आमने कऊ मुनि भ्रह्म नमी नमी कहे वडि आखो बहु आसुड़ा वहे मुनि मुक्त महा गुरू तमे मुनि विजातव शिश्य सव अमे रहिये नमता उमंगमा पण माया परसाई अमंगमा उपज्यो अव गुन ए थकी ननम्यो तमने जते थकी तजिने घर बार आवियो नथी साथे सूत शिश्यो लावियो मुरुगलू भर ताख्यनू गयू मुझा चित्ते पण ए वीरीते थयू ब्रह्म मुनि कहे छे हे मुक्तानन स्वामी अमने तमारो कोई भाव न थी पण आतो आएक मायाय अमारामा प्रवेश कर्यो जयने लैने अमारू चित ब्रह्म थैग्यू जेम भरत जीब ओते बदू त्या जीने निक्रिया होई छे पण एक मुरुगलानी मायामा मोहाई जाई छे तेम हुपणा मायाने कारणे एक चेलानी मायामा मोहायो अने मने क्षणिक आपनो आउगून आवे होतो मार गुना माफ करो अने मने फरीथी आपना शर्ने लैलो त्यारे मुक्तानन स्वामी क्या छे भ्रह्मानन स्वामी अमने तमारो कोई अभाव न थी तमे सुखे थी मंडड मारो अने महराज नुँ भजन करो जारे मुक्तानन स्वामी अने भ्रह्मानन स्वामी नो फरीथी सूले थाई जाई छे आ जानीने महराज खुब खुब राजी थाई छे अने बनने संतो पर खुब खुब आसिरवाद वर्सावे चे न कैचे तमें बधा एक थाईने रो एमा जमने आनन दावे छे बाकी तमें गमे तेतली सेवा करो पन जो तमें संभ थी ना रो तो एमा अमारो राजी पो नथी माटे मामारो राजी पो लेवो होई तो सव हडी मडीने रैजो एमा ज अमारो राजी पो छे आम ब्रह्मानन स्वामीनों आख्यान पूरू थाई छे हवे आपन एक विशेस वाद करवी छे ये हुँ वाद तमने करू छू स्रीजी महाराद छे एमनो स्वभाव क्यों हो छे एनी तमने वाद करिवी छे महाराद नो स्वभाव एटले एकदम गुण कारी महाराद ने दरेक भक्तों ना गुण सू छे ए गुण जोवामाज इंट्रेस्ट अउगुण नी वाद सांबरव मां कोई इंट्रेस्ट ने अने महाराद नुझे तमे सरीर प्रना चिन हो जुओ ने तो महाराद ना कानमा एक तील होई छे अने जे सरीर सास्त्र होई एमन एवु कहवाईव छे के जैना कानमा आविटना तील होई एवे वक्तिने बीजा ना अउगुण खटपट निंदा माथा कुट सांबरवानी गमेज ने अने महाराज पासे भी कोई गमे तेटलों मोटों हरी भक्त होई पन जो बीजा हरी भक्त ना जो अभव अवगुण नी वाद करवा जाई तो महाराज नम तिरस कार कड़ी ने काडी मुके जाओ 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 ये बधी वातों संभर्वानों मर पासे समय न थी, तमारे महिमानी वात करवी होई, तो अमारी पासे आओ, जेवो महरादनों स्वभाव छे, एवो साहेब दाजनों स्वभाव छे, साहेब दाजना पोते पन कहा छे के कोई व्यक्ति मा नववानु अउगुन होई, ति उपर फोकस कर जो श्रीजी मैं साहभाल या क्यों साम्य छे स्रीजी ना स्वभाव ने साहभ ने साम्य आपुझे नरी आखे दिखा आएवी अने बिजी वात पन छेने कि महराज रहता क्या दादा ना दरबार माँ दादा ना दरबार माँ हजारो संतो हजारो हरी भक्तो और या बदायनी कुथली जो महराज सांबरा बेशे तो भगवान क्या रे भजे माँ ए महराज स्पस्ट कई दिधू कि कोई ना अउगून अभावनी वात मारी अगर करवी नई पन महराज ना आजिब्लाव भक्तो हई छे एमा घणा अभक्तो पन हई छे अने एवाज एक जीवा खाचर हई छे ए जीवा खाचर जे महराज ने विताडियू छे एनी तमने थोड़ी वात करू छता पन आटलू जीवा खाचरे महराज ने विताडियू तो अपन महराज केवा दयाडू केवा गुण ग्रहन करवानी वृत्ती वारा छे औने अन्ते आ जीवा बापुनू केवू कल्यान कर्यू एनी हुँ तमने वात करू छु भक्तो हवे आपने जीवा खाचरनू आख्यान जोईये। एक वार दादा खाचरना पिताश्री एबल बापू हवे पोताना अंतिम दिवसो छे अंतिम अवस्ता छे महराज दादा खाचर जीवा खाचर अने सव सत्चंग्यों तेमना धोलिया पासे बिराजमान होई छे त्यारे एबल बापू क्या छे हे स्रीजी महराज आ मारो अंत समय छे अने अंत समय आ मारू घटडू मारा बधाज गाम बदो गरास अने आ मारो दादो आ बदू हुँ तमने स्वापू छो एम कहीने दादा खाचरनो हाथ स्रीजी महराज ना हाथ मापी पोते अक्षर धाम सिजावे छे पचे दादो तो नानू छोकरू छे एशू करीले वानो आ घडडू समित बदो गरास हुँ पड़ावी लएश। पन एभल बापू हंस्यार होई छे एथी बदी दिवस्तु आ स्वामी नारान भगवानना हाथ मा आपीने जाय छे तरे जीवा बापूने थई जाय छे क्या स्वामी नारान ज्यासुदी घडडा दरबार मा छे त्या सुदी आ घडडू मारा हाथ मा आवानो न थी एम तेने देश भव थाई छे औने बिजू एउ थाई छे क्या इबल खाचर मारो भाई क्यवाई तो पन एने मारो विश्वास न थी अन्य परप्रांतिय स्वामी नारंव विश्वास छे मने दादो ना सप्यो अन्य स्वामी नारंव हाथ में ना हाथ आप्यो जो मने आप्यु होतने तो बधू कबजे करीले अадने द्विसभाव अन्य इर्शाव भव भेगो धाए छे अने नक्की करे छे कि आ दादाने मारे चेन्थी रेवा देव नथी नवरा पडेटले मनमा कावत्रानों विचारस करता होए कि कई रितिया दादाने उदुखी करू दादा खाचरनू गडड़ू गाम होई छे तेनी बाजूमा यमनू गरासनू गाम मांडव धार होई छे अने मांडव धार नी बाजूनाज एक खेतर अडिने रामपर गाम ए रामपर गाम भड़िलना भान खाचरनू अने आ बाजू दादा खाचरनू जे वच्चेनू खेतर होई छेने ए वच्चेना खेतर माटे बन्ने दर्बारोंने तकरार चालती होई छे एटले एन तकरार यू खेतर क्या छे जो भान खाचरना मानसो ए खेतर मा दाना वावी जाई तो दादा खाचरना मानस यहन पर हर चलावी दे आने जो दादा खाचर रहनी पर कई वावे तो भान खाचरना मानासाहिन हर चलावी दे वर्षो सुधी आवु चाले छे एक उखत महराज दादा खाचरने बोलावे छेने कैसे दादा आ क्या सुधी आवु ने आवु चाल से आ खेतर मां कहुं काउचुने दाना वाविदो दाना वावसो पाक आउशे तो हरी भक्तो ना काम माटे वपरासे माटे मारी यागने जाओ आ खेतर मां दाना वाविदो अने दादा खाचर खेतर मां सरस्मजाना दाना वावे छे सरस्मजानो पाक मोटो थाये शे मोटा एक एक हाथ ना डूंडा आवे छे अने महराज पचितो भगुजी जे सुर्विर महराज ना सेवक होई छे भगुजी सहित बस सो बंदुग धार्यों ने आ खेतर नी रक्सामा मोकली दे छे अने महाराच छे, महाराच तो अनेक लिला चरित्र करे, महाराच जे समयानू मिश्लिधू, अने बद्धा जे बसो बंदुग धार्यों होई छे, एमाती बगुजी सहित मात्र बार बंदुग धार्यों ने राखे छे, अने बाकी बदाने समयामा बोलाईले छे जीवा खाचर लाग जोईने बैठा होई छे, जीवा बापुने थयू, खरो लाग मलियो छे, इटले भडली जेने भाण खाचर ने चड़ावे छे, कि जुओ खरो आ लाग छे, खेतर पड़ावानो, तमे बस सोप आड़ा लेन जाओ, अन्ने मातल धारद जी अमनों मुख्य सैनिक होई छे, तेने मुखलो, अन्ने भगुजी सहित बधाय ने पताई ना खेतर तमे कब जे करीलो, अन्ने पची तो मोट्ट युद थाई छे, भगुजी ने पन मोट्टे पट्टे तलवार नो घा थाई छे, भगुजी पते बवव सुर्वीर होई छे, अगा थात ने, पन जे भाण खाचर नो मानस आयो होई छे, तारा मनमा रही जसे, प्यलो घा तू मने कर, पची हुँ अन्ने घा करीश, अन्ने पेलो घा भगुजी ने थाई छे, त्यार बाद भगुजी तलवार नो एवो घा करे छे, के दादा खाचर ना मानसो आ युद जिती जाई छे, अन्ने बान खाचर ना मानसो तो उभी पुछडिये भागे छे, पन आज युद थाई छे, पेला ब खाचर ना दरबार मा लावाम आवे छे, महराज भगुजी ने जोवे छे, भगुजी ने मलम पट्टी करावे छे, पन जीवा खाचर ने थाए छे, क्या भगुजी जीवो ना जोईये, क्यामके भगुजी महराज नी रक्सामा छे, त्यां सुधी महराज नो वार्य पन वाक वो नहीं थाई, मारे कई कावत्तरु तो करूज पर से, इले जीवा खाचर पहला ना जमाना मता डॉक्तर नी बहु वियोस्था नहीं, इले वारंद बदी वियोस्था काम काज करे, इले वारंद ने क्या चे जो, तु जार्या भगुजी ना पाटो बदलूने, तारे जीवा भगुजी खाटला नी उपर उभाथ से, इना टांका टुटी जसे, औने भगुजी अक्सर धाम ने प्यारो थे जसे, आवो जीवा खाचर नो पापी विचार होई छे, भगुजी ने पाटो बादे छे, काडी बदत्रा थाई छे, भगुजी साथिना सेवके ने कै मने काडी बढत्रा उपरी छे, महराज ने बोलाओ, महराज ने बोलाओ, महराज ततकाड भगुजी पासे पहुची जाई छे, अने तेनो पाटो छोडावे छे, जुवे तंदर कभुतर निया घार होई छे, वारन ने बोलावे छे, वारन तो बदू माफी मागी ने कैश मारो कोई वांक नथी आ जीवा बापुय मने लाला चापीती ने पाटो बाधवानों कयोतो तिथी में लाला च मावी ने पाटो बाधियो छे औन एट सम्य जीवा खाचर ढोलन अगारा वगाड़े छे के भगुजी ने सुरातं चड़े पन माहराज कह छे भगुजी तमे सांतरों आपने काई करव नथी पछी महराज केजे भगुजी आम तो तमारो काड आविग्यो छे बोलो तमारे सु करवू छे त्यारे भगुजी केचे महराज महरे तो अहिया पण तमारी सेवा मारे हवानू छे अने धाम माँ पण तमारी सेवा मारे हवानू छे पन लोको येव कैसे का एक मामूली खेतर नी तकरार मा स्री जी महराज नो आओ रक्षक चड़ी गेओ अने आपना उपर लांचन लाक्षे आ लांचन उसाही ने शकू त्यारे महराज कैसे बगुजी जीवारव़़व लारव़़़़ बढ़ै कोना हाथ माँछे जीवोंने मरण तो आ कोई जीवा बापूना हाथ मा न थी एतो मारा हाथ में भगुजी जा तने जीवाडियो एम करने आम हाथ मा हाथ आपी ने क्या छे आ काड ने भगाडियो औने बधानी आखो सामेजे काड घटडाना दरबाज आम आवतो हो छे उभी पुछडिये भागे छे ने भगुजी ने महराज जीवत दान आपे छे औने जीवा खाचर ना बदा खेल खतम थई जाए छे पन जीवाड भापु हो छे ने बहुँ आम एवो जीव हो छे कहिक नएक कहिक कावतरा करवाए ने जोई हैसे एटले नव कावतर विचार छे के येण ≪गाम होई छे मांडव दर मांडव बढ़ घड़ेला और मना सкиमया बहु अम जबर्जस्त ताकतवारा अने बहु भराड़ी मानस्वाई छे, जीवा बापु एने जहेने चड़ावे, कि तम्य आ मांडव धार लेलोने, तम्य तो अम ताकतवारा छो, आ दादा खाचरने मेसूर आपू एनी गुलामी करवी, एना करता तम्य आ मांडव धार ले बर छे, पन जियां सुधी पेला स्वामी नाराण बेठा छे ने, तियां सुधी तमारू पांच चुई नहीं आवे, पेला स्वामी नाराण रस्तो करो, पची बदू तमारू उच्छे, उमारो साथ ते तमने निस्चिंत्रो, अने आ बन्ने भरवाडो नक्की करे छे, कि स्रीजी महराज ने ठेकाने पाडिये, अने महराज पन तेना चरित्रमा भरी जाई छे, महराज एक वार विच्रण माथी आवता होई छे, जनरली तो महराज नी जोडे बदा दरबारो गोडा उपर होई, पन महराज आवकते मान की ने बदो पावर चड़ावे छे, अने मा सिमाडे खुली तलवार लेने उभा होई छे, कि जया सहजानन स्वामी आये, सहजानन स्वामी नू काम पुरू करी देए, जया सहजानन स्वामी नो गोडो नजीक आवे छे, जुवे छे क्या उभा छे, तेरे महराज का छे खबरदार, जया महराज बे हाथ उचा करिने क्या बड़ दार युँ बोले छे, आ बन्ने भरवाडों खुली तलवारे, एक स्टैच्चिव पत्थरना पूत्रा होन या पूत्रा बनी जाई छे, औने बे दिने बे राद एम न एम पूत्रा बनी न रहे छे, महराज तो घडडाम आवी जाई छे, आ बन्ने भरवाडों कुटुम्बी जनो महराज प्रासे जाई छे, यहमना पगमा पड़े छे, अने क्या छे महराज येतो अनाडी छे, पन तमे तो भगवान छोने, तमे एना पर दया करो एने जीवत दान आपो, महराज तो दयाडू छे, अहीं चप्ती वगाडे छे, अने पेला बन्ने मा जीव संचार थाई छे, फरी पाशा बन्ने जीवन्द थाई छे, आतली महराजे कुरूपा करी, तो अई समस्ता न थी, अने जीवबापू फरी एने चड़ावे, के तमे एम करो, हुँ एवू कावत्रू करू, के स्रीजी महराज ने घडडानी बाहर लेई जो, पसी तमे बढ़ चुई ना चाले ने, तो सिधा भाव नगर नरेश पासे जाई, आ भाव नगर नरेश ने बापू जोडे सारो सबन, बन्न एक सर्खा इले गोश्टी हारी थाई, एटले भाव नगर नरेश पासे जाई, अने के, आ दादो बहु खराब मानस चे, आ सहजानन स्वामी जाद करेशे, अने पछी आ भाव नगर उपर चड़ाई करशे, अने तमारू राज जतू रेशे तमने भारे थाई जशे, आउ नाउ कई न कई चड़ावे राखे, फरी एक बार यहू थाई छे, के दादा खाचर ना दरबार मा सरस मजानों पाक तैयार थाई गयो है छे, अने जीवा बापू नरेश पासे जाई ने कैचे, आ दादो केवो छे, जोओने तमारू मेसूल बेसूल कई भरतो नथी, पाक सिधो सगे वगे करी ने कोठार मा भरी दे छे, राज जेनू मेसूल भरतो नथी ने बदू डायरेक्ट काम करे छे, वक्त सी के एम एउ छे, पचास माराज नो एक दाणो रहतो नथी, अने स्रीजी माहराज पन पोते मनुस्य चरितर करे छे, कैचे, आतो भाव नगर नरेश नो हुकम छे, एना हुकम थिया सैनीको आया छे, आपने सू करी सकीए, आपने थोडू एमनी जोडे लडवा जवाई, आपने क्या कोई सामर्थी मनुस्य चरितर महराज करे छे, अने ज्यारे दरबार मा एक दाणो अनाजनो नसी रहतो, तेरे दादा खाचर ने तेमना कुटुमबी जनो ने महराज कैचे, हवे अमे यह नई रहिये, तमारा घेर अनाजनो दाणो न थी, तमारे खावाना फाफा छे, तो अमने ने संतो अने तमे काई रिते जमार सो, माटे हवे अ घडड़ा अमारे छोडवू पर से, तेरे दादा खाचर ने कुटुमबी जनो, महराज ना पगमा पड़ी जाई छे, अने कैचे महराज, अमे वेचाई जैशू, पन तमने घडड़ा नहीं छोडवा दिये महराज, जैरे जीवा बापुना होए, पन धार्युत्वा सहजानन स्वामी नुद्थाई छेने, चालो, साजे पाक ना खड़ा तमारा घरे आवी जाई छे, जया महराज आओ बोले छे, त्या तो भाव नगर नरेश नुँ अंतर फरी जाई छे, अने जीवा बापु फरी एने तरबार मा पग मुके छे, तेरे भाव नगर नरेश ने जेने क्या छे, बापु साचाव जो हम, पिलालोको अनाज ना खड़ा घरमा भरी दिया वाना छे, पन भाव नगर नरेश नुचित्तो महराज फिरवी काडि वह चे, भाव नगर नरेश क्या छे, अलिया मुरक, आ बेया मैना थाया, अत्यार शुदी अनाज नुएक दानो उठायो नथी, अने शुआ अवे अनाज भरी दिया वाना छे, अने तूसु मुरकानी जेम अहिया बद द्वाडियो आवे छे, मारे तारू कई सांबरू नथी, अत्यार न अत्यार हुकम का मुकलो छु, कि अनाज घर मा भरावी ले, आ चिठी आ हजुर जुडे मोकलो छु, जारे जीवा खाचराव सांबरेशे क्या शे, नोकरने मोकलवानी सु जरूर छे, उन गडडा नो छुने, लाओ हुकम मने आपो, आ हुकम लेने दादाने आपी देश, तारे भाव नगर नरेश क्या शे, तूतो स्वामी नाराइन नो भगलो भगत लागे शे, अमना तो मने दादा विरूत चड़ाव तो तो, अने हवे आदेशले ने जवानी वाद कर शे, मने तारो कोई भरसो नथी, एम करिने अपमान करिने दादा खाचर ने, जीवा बापुने त्यांती काडी मुके शे, जीवा ब अमारे जातेश कई करू पडशे, एटले हैनो एक साथीदार बुड़ो धादल होई छे, ए बुड़ा धादल ने चड़ावे छे ने क्या छे, के तने वाटली जमीन आपीस, अने आतला रूप्या आपीस, अने लेया आमारी तलवार, तार एक काम करवानू छे, तो के संताई जवानू, जेवा महराज आवे, आ मारी तलवार्थी एक घान बेया कठका करी देवाना, महराजे जाए ने अने आईश्वरे जाए, आपन ने तो बोलता है कै थाई छे, पन जीवा बापू ता कारस्तान करता था, आप प्रत्यक्स गोठा उता था, बोलो के वाद क होई, क्यों आप दा कारस्तान करूँ सु तेने कोई जानतू नथी, पन महराज तो केवा छे, कि जेम हतेडी मा पानी नू बुंद आपड जोईये ने, एम अनंत जीवोनी क्रिया, एक हतेडी मा पानी ना बुंद नी जेम जोई सके, छता पन जीवने कई कहता नथी, ए महर महराज अंतर यामी पणे आ बधू कावत्रू जानी जाए छे, आजे सवारे महराज थोड़ा वेला उठे छे, अने महराज ने वेला उठेला जोई भगुजी कहे छे, महराज का आजे वेला उठिया, तो के भगुजी फानस बानस लईयाओ, अने जे टोईलेट छे त्या जाओ, जेरा साव चे ती राखी ने जजो, जे महराज आओ बोले छे, भगुजी समझी जाए छे के काई खत्रो छे, इतले भगुजी तो भानस लेने जाए छे, अने धीमे रेने दर्वाज खोले छे, दर्वाज खोले तो सूजुए छे, पिलो बुडो धादल खुली तल तलवार लेने त्या संताईने उबो होई छे, जेओ भगुजी तेने खुली तलवार जोए छे, भगुजी येवा बढवान होई छे के पोताने एक हाते पेलाने पकड़े छे, एक धक्को माहराचेने 25 फूट पिलो दूर जेने पड़े छे, एक बाजुने तलवार एक बा खाली लेलो, अने एने छोडी मुको, अने तलवार जेर लेचे, तो तलवार पर लख्यू हचे गाम धनी जीवा बापु, तेरे महराज भगुजी ने क्या छे, आपने जीवा बापुने खाली एम के वाईतो खरूने, कि आवा कावत्रा ना करवा जुईये, जीवा टो महराज ने तलवार बतावे छे, आपने बुड़ो धाल, आज ये सवार खुली तलवार लेने अमने महरावा आयो तो, तो के, ओहो महराज, जाना कई जानतो नाथी, ओहो महराज, एउ थेयू, मने लागा छे, क्या खीटी ये तलवार भराती ती असे, और गोलकूनो ल तमने मारवा आई गयो छे मने काई खबर नथी माराज येदो तमार उपर विरोधी छे तमने मारवा मारी तलवार लए न आई गयो तमने सारू करू क्या तलवार लए न मने पाची आपी माराज बाकी मने काई खबर नथी माराज के एव जीवा बापू तके हाँ माराज गरे जुट्टू, जाने के बगवान अज नथी, उंज बगवान शेव, मानी बैठा होईचे। हवे जीवा बापु क्याशे, क्या कावत्रू पन फेल गयू। फरी जीवा बापुने काम केऊ। कि जे पन कोई दादाना दरबार मा आवेने, जीवा बापुने दरबार एटले मोटी डेली क्यावाई, जानतो है के ना जानता होई। जे दादाना दरबार मा आवे, एले के जाने के एकलो पड़े होछे, आज बजु कोई नथी, एटले आवेने धीमे थी कही जाए। ए बापु, आवो तो मोटी डेली जरा छास पाणी करता जाजो, एमनेम ना जाशो, आ जीवा बापुने मेमान गती मानी ने जाजो, अने जेवो कोई भोडो होई, जीवा बापुने तिया जाए, एटले नीचे थी उखडवानू चालू करे, आ स्वामी ना रहें त्वाम छे, माटे बवु जता ने एने त्या, आउ मगज फेर्वी काडे, आने पेला सस्तंगी पाछा गटड़े आवे, त्यारे महराज ने सादुने एक डेक त्याने महिमा समझावानू चालू करू पडे, केटला ने महराज महिमा समझावे, आने जीवा बापु एने खाडा मा उतारी दे, आयनू रोजनू काम, हवे जीवा बापु एक वार महराज नी साथे बेठा होई छे, आने उपाडो ले छे, मस्त वातनो, के महराज, तमारी मानकी क्यवी पड़े, हम बापु, आवी गोडी बीजे क्या है छे नई, महराज के साची वाच छे, मानकी क्वाण छ मानकी दो गरुड न उतार छे, मारू मन वाचे, हुँँ जेम विचावरे मननी गतिये द्वाडे यह मानकी छे, पछी बापु के, बापु तमारी मानकी साची, पन मारी जुजे ताजन गोडी छे ने, ये पन खरे-खरी हम, मैं खवडाई ने एवी पलोटी छे, तमारी मा मानकी ने, पन आटी पाडी देवी मारी ताजन गोडी छे, तो माराज के, असे तमारी गोडी बोलोन, तमारे काम सुछे, तो के माराज काम कई न थी, पन मने वो विचार आवे छे, के मारी ताजन ने तमारी मानकी, बन्ने नी आपड़े हरी फाई करिये, औने जे जिते, एने आटलू इना मळे, पण एक सरत छे मारी, तक बोलो सु सरत छे, कि तमारे भगवान पणु वापरवानु नई, सामान या मनुष्य तरिख जे स्पर्दा करवी होय, तापड़े स्पर्दा करिये, तो महराज केशे, जाओ जीवा बापु तमने वचा नाप्यू, भगवान पणु नई वापरू, बन्नेनी स्पर्दा चालू थेगे होचे, पण स्पर्दा पाचर जीवा बापु नू एवो होय छे, क्या ताजन ने मानकी जो धोडी नजिक आई जाई, तो ये समय स्रीजी म महराजने मानकी ने एवी लात मारू, क्या मानकी ने स्रीजी महराज ब्यव गुलाट खेने खाई मा पड़े, मानकी जाई ने स्रीजी जाई, आवो येनो विचार होय छे, अने स्पर्दा स्वरू थेई जाई छे, पन 5 किलो मीटर नू अंतर का पनू होय छे, मानकी तो मारी ताजन अमारी कोरे आवी ना सकी, तो जीवा बापु क्या छे, महराज मने लागे छे, पन्थ थुड़ो टूको पड़ियो, बाकी मारी ताजन जिती जाई, तो महराज के सु करू शोवे, ताके फरी एक स्पर्दा करिया, आम आया से, तो आम जहिए, तो क्ये शारू, पण हवे, जीवा बापु, जीव पर आवी गया होई छे, ताजन ने एवी द्वड़ावे छे, कि आजे या लाग लईले, फरी आओ लाग नही मडे, औने आ बाजू महराज ना संत, जे स्चिदानन स्वामी, ए पोते अंतर यामी पणे लक्ष्मी वाडी मां बैसी, आ ये करवाना होई छे, औने महराज ये भगवान पणू वापवरवानु नथी एवो वचन आप्यू छे, औने जेवा जीवा बापु, महराज नजिक आवे छे, औने लात मारवानी तैयारीच करता होई छे, त्या सचिदान स्वामी वाडी ए थी एवी लात मार छे, कि काम करता हो जोए छे कि आज या सहजानन स्वामी औने जीवो बापु खरे-खरेना खेले चड़िया होई छे अने आ जीवो बापु याम घोफण मा गोरो फरे याम फर्तो फर्तो खाई मा पड़ियो काम वारान लाग्युक आज आ जीवो बापु गयो एने कोई बचावी सक् महाराज तो वेगमा आगर निकरी जाई छे अने त्यार बाज जुवे छेक जीवो बापु क्या अने आज बाजू सोर बकर साबरे छे तो जुवे छे तो जीवा बापु गोराम ता खईने खाई मा पड़िया होई छे महाराज त्यां जाई छे आम तो मरीज जाई बचवानी कोई सक्केता नथी पन महाराज पोताने सक्ती थी आमने बचावे छे तेमने जोरी मा नखावी ने यहमना दरबार मा लेई आवे छे यहमने मलं पट्टी करावे छे पानी छाटी ने पानी पिवडावे छे थोड़ा भानमा आवे छे तरे महराज केछे ए जीवा बापु तमने शू थायो तू आ गोराम ता क्या मना खई गया तो जीवा बापु केछे बने महराज मुने कई खबरो ना पड़ियो कोई पाचर थी एवी लात मारी क्यों गोडी साथे गुलाम तू खई ना पड़ी गि बागी मारी गोडी आम पड़े नए माराजने थायो अवे जीवा बापु बड़ा बरओ चे अनने महराज धादा दरबार मावे छे मुक्तानन स्वामी सहीथ सौ संतोनी सभा ब haircut अने खोटो खोटो क्रोद करीने महराज केछे मुक्तानन स्वामी कोई मानस मारो थयो होई एने आ सत्संग मा रखाई मुक्तानन स्वामी ने के थयू लागे छाजे महाराद नी ब्रकुटी फरी गई छे तो के महाराद यहमा मनेशू खबर पड़े ता के ना मने को कोई मानस मारो थयो होई तेने रखाई तो के महारत तमें के वात करो तो खवर पड़े ताके जुआ सची दानन स्वामी छे ने ए मानस मारो छे एने लक्ष्मी वाडिये 22 ने एवी लात मारी त्या थी क्या जीवा बापु गोराम टुखई ने खाई मा पड़ी गयो एतो हमे अता हमने दया आवी तो हमे आज जीवा बापु ने बचाविया बाकी एतो धाम्म पहुंची जातने आज जीवा बापु आट अटला कावत्रा करया पन महाराज जुओ जीवा बापु नो पक्स लेशे पची महाराज कैसे दादाने का तो हमने दरबार मा राक कात्या चची दान ना राक दरबार जाने छे कि महारार ने स्वामी ने क्या छे तम् jeans temporary दरबार छोडी ने जाव मारार नो वेख सांत परते ले तम्ने अने एक दिवस एवो आवे छे के एने अनाज खुटी जाई छे तरे जीवा बापु विचारे छे के मारी मोटी डेली केवाई अने मारे त्या अनाज ना फाफा होई मारे त्या मेमानों आउसे अने हुँ सु जमाडिस आवा ने आवा विचारे पोते आत्म हत्या करवानों विचार करे छे तेरे माहराज पोते तेने त्या दादाना दरबार माथी अनाज ना गाडा भरी ने मोकले छेने कैसे जीवा बापु आवो मोरो विचार ना थाई आख हव वरस चारले एतलू अनाज हुँ तमने आपूछू, तमें सुखे थी अनाज वापरो, अने सान ती थी जीवो। हावी सिवा महराज जीवा बापुनी करे छे, हवे जीवा बापुनो अंत काड आविग्यो होई छे, अनत काड थाई छे, आटला बधा वादा धोका करया होई छे, अनत काड यमना दू तेने देखाई छे, तरे जीवो बापु फफडी उठे छे, पन जीवा बापुनी जे दिकरी होई छेने, ए दिकरी अमूला, स्री जी महराज नी परम भक्त होई छे, ए महराज नी पासे जाई छेने, कैचे महराज, आज जीमारा बापु जीनो अनत काड छे, एनु भलू था यहू तमे करो, अने दरबार मा तमे पधारो, महराज जीवा बापुनी पासे जाई छे, तेना माथामा हाथ फिर्वे छे हवे जीवा बापुने खुब पस्तावो थाई छे महराज निसामे पोक मुकीने रड़े छे महराज मैं तमने बव दुखवया मैं दादाने दुखववामा कई बाकी राख्यू नथी मारू कल्याण हुए कोई काड़े था यू नथी एम कईने पोके ने पोके रड़े छे अने पोताना बधा पापोनी महराज अगर कबूलात करे छे अने बोलतो जाए महराज हुए मारू कल्याण कोई दिवस नी थाए त्यारे महराज कैशे तमारू कल्यान हुँ करीश, तमे मने केवो जानों छो, हुँ पोते परभ्रम पूरिशो तम नारायन शू, तमारू कल्यान तो हुँ करीश, क्यम के मारी द्रश्टी तो मात्र भक्तो ना गुण परत छे, एना दोस ने क्यारे हुँ जोतो नथी, अने तमे मारी त्राण बहु मोटी सेवा करी छे, ये तमारा त्रण गुण में जोया छे, ये त्रण सेवा के भी करी ती, वो मोटी सेवा करी ती, कारण के जीवो बापु पहला तो बहु सारो सत्तंगी होई छे पन ज्यारे एभल बापु बधू महराज ने आपे छे त्यारे एने इर्षा जागे छे अने महराज नुँ आउ बधू कार्य माया मैनो प्रवेस थाई छे तेसी थाई जाई छे एक वार एउ थाई छे के महराज ने सेरडी खाता होई छे अने सेरडी कापता कापता महराज ने खापो वागी जाई छे महराज नी आ आंगरी माथी लोई नी धार बहस थाई छे लोको विचारश के पाटो क्यां थी लावो त्या जिवा बापू पोते बार सो रूप्यानो मगो सोना ना तार वारो फेंटो पेर्यो होई छे ए फेंटो हाडी ने महराज ने पाटो बांदे छे बिजी एक वार एउ थयू होई छे ते घडडामा खूब मतो वर्षाद पड़ियो होई छे अने महराज ने सौच क्रिया माटे जव होई छे बार कोई व्योस्ता होती नथी पोता नो चूलो महराज ने व्योस्ता मा आपे छे पसी महराज नावा जाई छे तारे महराज ने ठंडी चड़ी जाई छे तेरे जीवा बापू पोतानो मोगा मोगो दोलियो होई छे एक दोलियो फाडी ने जीवा बापू महराज ने तपावे छे औने बीजी एक वार जारे महराज मोटू सरगस निक्रिव होई छे तेरे महराज हाथी पर भी राजमान होई छे महराज ने चनक ठुकवान दर्य चैना कि घुक नींची तव क vragen भक्तों होई चैना धुक होई चैनां जीवाबाप egन को उह माहाजुलीों कष़ता जैं आतों ते। एगन अम चैना दर्य पलन खोण्यों खैना को महराज नू अवो गुण हुई छे महराजने मुक्तानय स्वामी ने चर्चा थाई छे अ वाच वत्नामृत्म पण आवे छे के महराज कह चे के भगवान राम नो सभव के ओ के भगवान राम तो बहुद जयाडू पण जो एनो आसरित कोई गुणा मा आवे तो तत्कार एनो त्याग करी दे जो सीताजी महराज राम भगवान केटला बाला हता पन धोबी एक लांछन लगायू तो सीताजी जेवा सीताजी नोत त्याग करी दि दो तारे मुक्तानन स्वामी क्या छे रामानन स्वामी नी आवी प्रक्रुती हती जो कोई भक्त वाकमा आवे तो रामानन स्वामी अनो ततकाड त्याग करी देता हता तारे स्रीजी महराज प्रयाम्थी बोले छे पन अमारो स्वभाव येवो नथी अमारो स्वभाव तो बहु दयाडू छे अमने तो अमारा भगवानना भक्त उपर करूना उपजे छे अमे अमारा भक्तो ना दोस क्यारे जोता न थी मात्र ने मात्र तेवना गुण जोईने तेवन कल्यान करिये छे आवो कल्यान करी स्वभाव वारा स्रीजी महराज औने एवना धारक साहेब दादा आजे आपने प्रत्यक्स मड्या छे तो तेमने जेवा गुण ग्रहन करवन स्वभाव अपना वियो छे एड स्वभाव, थिंक पॉजीटिव, रेष्ट विल फॉलो नौवान वावव गुण ने त्याग किन एग गुण पन फोकस करो आज स्वभाव आपने सौ ग्रहन करिये तेवी स्रीजी महराज औने सायब दादाना चरण मा प्राथना सहाजानन स्वामी महराज नी जैए साधू पुजेव, विमल्दास जी नी चटा अधभूत जैए और वन्वा माटे शब्दो बहु उचा पड़े एवी आपना सौनी परिस्तिती साइ रदयमा आनन्द व्यापी जाए एवी अकल्पनी शैली साथे एमनी पोतानी एक यूनिक छटा साथे आपने कथा मा जोडे शेटले बहु साचु शांतिदादा केचे प्रमाने कि या पुरुव जन्मना कोई बहु मोटा शास्त्री है और अने कथा हो करता है अने आजन में तो आप प्रगट नी उपास्ता द्रड करावना भाव साथे जे एक कथा करी रहा छे एक खुब अद्बूत छे माटे जोड़दार तालिती एक वकद साथू कुझ विमल्दास जी ने आपने वंदन अभिनंदन पाठाविये छे अवतिकाले गांधी जायन ती से अने गांधी जी ने याद करिये त्यारे एमनी साथे पिला त्रण वांदरा अचुक याद आए एक के खराब ना जूओ एक के खराब ना सांबलो और एक के खराब ना बोलो पन साहेब दादा आप आरायन अने आ साथू बिमल्दास जी ए सारू साम्दों, सारू साचू उशु छे, तो के भगवान ने भगवान ना लिला चरीतरो, आज एमने पाडाखार ना वचनामरूत नो अधार लईने, जिवाबापु ना अख्यान नी वाद करी न करवानी वाद तो करी, और छले वच्चे शरुवात्मा पन एमने जे वाद आधार लईने, मीश लईने, एमने भगवान ने जे रूची हती, जे गमतु होतु एनी वाद करी, आँ छल्ला प्रसंग मा पने जे पारायनी पूर्णा होती आजना दीवस्नी करी, त्यारे पन एमने वाद करी, कि माटे आपने गमे एटला उगुण होए एने न जोता तो पची भगवान राजी, राजी ने राजी गमे एटलू विपरित करिऊ होशे, जो सारू एक काम पन थाईू होशे, तो एतो दयालू छे, कल्यान करशे, पड़ एक थी आटलू कल्यान करता होए, तो जो तमें दर्रोज, दर समय मां, दर परिस्थिती मां गुण, आपने समझावी छे, ये बदल खरेकर खूब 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 वंदन करिये छे, अन्येमनी आ छटा, आ शैली, आ भावना, आ सचोट दर्शन ने परिना में तो एमना आप चाहको तो वत्ता जाई छे, साथे साथे आ शुब परवे, आ शुब पारायन मां दान देना भक्तो, सेवा करना भक्तो पन दिन प्रति दिन वत्ता जाई छे, समापन श्लोक ना गान करिने, आजनी पारायन नो आपने समापन करिये छे